प्यार के सात वचन Dharam Patni का जो आज का एपिसोड था, भाई साहब मतलब समझ में नहीं आ रहा कि कैसे बताऊं, कैसे एक्सप्रेस करूं, क्योंकि कहानी दो हफ्तों से काफ़ी अच्छी तरीके से चल रही है, काफ़ी अनएक्सपेक्टेड ट्विस्ट एंड टर्न्स ले रही है, काफ़ी ऐसी ऐसी चीज़ें देखने को मिल रही है जो मतलब आज से पहले शायद ही हम लोग सोच पाते हैं या फिर कुछ कह पाते हैं कि भाई ऐसी भी कहानी कुछ हो सकती है, लेकिन नहीं, मतलब इतने ज़्यादा ट्विस्ट एंड टर्न्स के साथ चल रही है कहानी कि मतलब क्या ही कहें, सच में क्या ही कहें। तो बिना देरी के चलो आज के एपिसोड की स्टार्टिंग करते हैं। और आज के एपिसोड की स्टार्टिंग होती है जो हमारे Ravi भाई साहब हैं वो पंडित जी बनकर आ चुके हैं घर के अंदर pratiksha के, सॉरी शादी वेन्यू में। वहां पर क्या होता है, वो पंडित जी को जो सामग्री होती है वो दे देते हैं और फिर वो वहां से जाने लग जाते हैं। लेकिन तभी क्या होते हैं तो वहां पे उनकी चाची खड़ी होती है pratiksha की, और pratiksha की चाची ना जैसी Ravi की आंखों में आंखें डालकर उसको स्कैन करने वाली होती है, तभी Ravi दूसरी तरफ फेस करके वो निकल जाता है। अब उस टाइम तो उसकी चाची को थोड़ा सा शक होता है, लेकिन फिर बाद में क्या होता है वो शक गायब हो जाता है। मैं सीक्वेंस वाइज बताऊंगा, मतलब पहले पूरा का पूरा बताऊंगा Ravi की साइड का, सॉरी pratiksha की साइड का, फिर कहानी बताऊंगा Ravi की साइड की, वरना बहुत ज्यादा कंफ्यूजिंग हो जाएगी स्टोरी काफी ज्यादा, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होता है, आ, Ravi वहां से निकल कर आता है और वो फोन करके पूछता है कि भाई जो आदित्य है वो कहाँ पर है और उसके जो दोस्त है वो कहाँ पर पहुंचे, कब तक पहुंचेंगे। तो वो बताते हैं कि मैं बस पहुंच रहा हूँ, क्योंकि अभी हम लोग ऐसे नो नेटवर्क जोन में थे तो आवाज़ आवाज़ आ नहीं रही होगी, उसके लिए सॉरी, ठीक है। इसके बाद क्या होता है, इसके बाद भाई सब हमें ये देखने को मिलता है कि Ravi जब बात कर रहा होता है उस टाइम पीछे खड़ी होती है पारुल, ठीक है, सॉरी किंजल। किंजल क्या होती है वो उसकी बात सुन लेती है शायद, या फिर उसकी शायद आंखें होती है उसको देख लेती है, ऐसा कुछ लगता है Ravi को, ठीक है, कि भाई इसको पक्का शक हो गया कि ये मैं कौन, इसको पता चल चुका है। लेकिन किंजल को अंदर ही अंदर ये लगता है कि ये आंखें मैंने कहीं देखी है, इस पंडित जी को मैंने कहीं ना कहीं देखा हुआ है। और तभी क्या होती है पारुल वहां पर आती है, वो बोलती है कि क्या हुआ, हम्म तो तभी वो पंडित जी हमारे Ravi साहब वो पीछे से निकल जाते हैं। अब वो बोलती है कि पारुल मुझे ना ये पंडित जी जाने पहचाने से लग रहे हैं, मैंने इनको कहीं देखा है, कुछ तो है कि मुझे लग रहा है कि कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ है कि मैं इसे देखा हुआ है, कुछ ना कुछ गड़बड़ है, ठीक है। अब वो यहाँ पर जो पारुल होती है वो ये बोलती है कि ऐसा तो नहीं कि तेरा दिल पंडित जी के ऊपर आ गया हो, ठीक है। वो बोलती है पंडित जी को ऐसी नज़र से नहीं देखते। फिर वो बोलती है किंजल कि तू तो हर एक की किसी ना किसी के साथ जोड़ी बना दी है, दीदी की बना दी तूने Ravi के साथ और मेरी पंडित जी के साथ बना दी, कुछ भी करती है, और वो वहां से निकल जाते हैं। अब Ravi के दिमाग में ये चीज़ चल रही होती है कि मैं क्या करूं और कैसे जल्दी करूं ताकि जो pratiksha की शादी है वो टूट जाए और जो pratiksha है वो शादी ना कर पाए और मैं भी फटाफट पहुंच के अपनी शादी करवा लूँ बिना शक हुए। तो वो ये सोच रहा होता है, लेकिन तभी क्या होता है, तभी एक शॉकिंग चीज़ होती है। <laughs> वो शॉकिंग चीज़ ये होती है कि फिर से जो Ravi है वो पकड़ में आ जाता है। तो ये पंडित जी के पास बैठ के वो जो फूल डालते हैं फेरे के टाइम पे, उनको तोड़ रहा होता है। तभी क्या होता है, पंडित जी बोलते हैं कि क्या बात है, तुम तो अब आ, क्या कहते हैं, प्रेम पुजारी बन रहे हो। हाँ सुनी मैं तुम्हारे फ़ोन की टोन क्या थी, कौन से गाने चल रहे थे, ठीक है, पहले तुम्हारे फ़ोन में भजन चलते थे और अब पिक्चरों के गाने चल रहे हैं। Ravi मन ही मन में, यहाँ पर तो लोग सभी के सभी काफ़ी ज़्यादा सिक्योरिटी में हैं। पहले pratiksha की बहन ने को मुझ पे शक हो गया, अब ये पंडित, सबके सब बिल्कुल ऐसा है कि बस कुछ भी गड़बड़ होगी धर लेंगे उसको। तो वो वहाँ से ना बच के निकलने के लिए कहता है कि मेरे तब सॉरी, वो पंडित बोलता है कि फल काटो, तो Ravi बोलता है कि चक्कू नहीं है, मैं लेके आता हूँ। वो वहाँ से निकल जाता है। और जब वो वहाँ से निकलता है तो वो ये सोच रहा होता है लगातार कि मैं क्या करूँ, कैसे करूँ कि शादी टूट जाए, शादी हो ही ना, शादी का टाइम है जो निकल जाए, फिर शादी हो ना, बस इसका ये मेन था। वो सोचता है कि मैं आग लगा दूंगा तो भाई किसी और मंदिर में जाके शादी कर लेंगे, गेट लॉक कर दूंगा तो कोई आके गेट खोल देगा, तब मैं क्या करूँ। फिर वो ये देखता है कि भाई मुहूर्त का टाइम था 8 बजे के आसपास का, तो मुहूर्त को मैं ना निकलवा देता हूँ किसी न किसी तरीके से, ठीक है, वो चीज़ होगी। अब वहां पर वही सोच ही रहा था, तभी पीछे से मल्हार आता है। मल्हार क्या करता है, Ravi को पहले आंखों में आंखें डाल के देखता है, फिर बोलता है मुझे पता चल गया तुम कौन हो। फिर क्या कहते हैं, उनके जो शोल्डर्स होते हैं पंडित जी के, वो शोल्डर्स थोड़े ठीक करता था, ऐसे कपड़ों को ऐसे ऐसे करके ऐसे ऐसे करते हैं, ठीक है। और फिर क्या करते हैं वो, फिर वो गले लगाते हैं और वो भाई साहब पैसे डालते हैं कुछ मल्हार जी पंडित जी की जेब में कि भाई जल्दी शादी करवा दो, क्योंकि भाई अब रहा नहीं जा रहा, तड़प ही कुछ ऐसी है, ठीक है, ये बात होती है। अब पंडित जी मन ही मन में सोच रहे हैं Ravi बनकर कि यार ये कैसा बंदा, बताओ पंडित जी को भी वो दे रहा है रिश्वत, और पंडित जी तो कुछ बोलेंगे नहीं, सिंपल सी बात है, ठीक है, वो शांत थे। तो मल्हार बोलता है कि और चाहिए क्या, अरे इतना तो मैंने बड़े पंडित जी को भी नहीं दिए है ना, रुको रुको कोई मैं तुम्हारे लिए ना कुछ पीने के लिए लेके आता हूँ आता हूँ। वो जाता है कुछ लेने के लिए। Ravi बोलता है अबे यार ये कैसा है बंदा, बताओ पंडित जी की भी शर्म नहीं करी, पंडित जी को भी <laughs> ये पीने के लिए चीजें दे रहा है, हैं मतलब बड़ा अजीब आदमी आ रही है, शायद ऐसे ही ये लगा होगा पुलिस के भी जॉब में पैसा देकर रिश्वत देकर ताकि pratiksha को छुड़ा सके, ये चीज थी। और ये चीज ना <laughs> कहीं ना कहीं क्या पूरी एक्यूरेट है कि वो बंदा ऐसे ऐसे तो नहीं लगा, लेकिन हाँ रास्ता कुछ इसी तरीके का था। अब इसके साथ क्या हुआ, इसके साथ हमें ये चीज देखने को मिल रही कि वहाँ पर ना हल्का सा मल्हार को शक हुआ, बहुत हल्का सा शक हुआ, लेकिन शक हुआ। लेकिन तभी क्या होती है, चाची जी आ जाती, चाची जी उनको लेके चली जाती है भाई साहब मल्हार को, क्योंकि मुहूर्त का टाइम हो रहा था तो लेके चली गई। अब रवि भी फटाफट वहाँ पे पहुँच जाता है और बैठ जाता है, सामान वामान का जो होता है वो देने के लिए बैठ जाता है, क्योंकि वो सपोर्टर है पंडित जी का। पंडित जी ने बोला कि वो सामग्री लाओ, वो जो डालते हैं, हाँ ठीक है, वो चीज़ दो। वो पत्ते दे रहा होता है, क्योंकि वो ऐसे बैठे थे रवि कि मतलब अपना मुंह छुपा रहा था एक तरीके से रवि, क्योंकि सबको पता है कि वो फेक बंदा है। तो वो मुंह छुपाते छुपाते किसी न किसी तरीके से ये था कि वो सिंपल सी बात थी कि काम करे और निकले, मुहूर्त निकलवाए और निकले, कुछ ना कुछ ऐसा करे कि वो गायब हो जाए वहां से। तो उसी चीज़ का वो कर रहा था कोशिश, लेकिन वहां पे वही सब पकड़ रहे थे। पहले पंडित वो क्या कहते हैं किंजल ने पकड़ा, फिर पंडित जी ने पकड़ा, फिर मल्हार ने पकड़ लिया था ही लगभग, लेकिन नहीं हुआ। तो क्या होता है, वो पत्ते देता है, ठीक है, तुलसी के पत्ते। फिर उसको बोलता है कि पंडित जी ये क्या दे रहे हो, मुझे वो चाहिए, हवन की सामग्री जो डालते हैं वो दो। वो दिया, फिर दिया क्या कहते हैं मल्हार को। मल्हार को यहाँ पे शक हो गया क्लियर, ये पंडित कुछ सही नहीं लग रहा, कुछ गड़बड़ है, इसकी आंखें भी ना मुझे देखी देखी सी लग रही कि कुछ मैंने इसको देखा है, कुछ जानता पहचानता है, ये कुछ लग रहा है। लेकिन फिर बोलता है कि अरे यार मैं क्या सोच रहा हूँ, इतना मतलब नहीं सोचना, ठीक है, सब कुछ है, बढ़िया है, ये रवि अभी कहाँ से होगा, हाँ देखने में तो बिल्कुल पंडित जैसे लग रहे हैं, तो इसमें कोई डाउट वाउट नहीं होगा, छोड़ इसको, ठीक है। अब फटाफट पंडित, और जब वो डाल रहे होते हैं सामग्री उसमें आग में, तो मल्हार बोलता है अरे पंडित जी जल्दी शादी करवाओ ना। तो पीछे जो किंजल और पारुल थे वो बोले हाँ हाँ जल्दी शादी करवानी है ना, आके ऐसा लग रहा है ना कि जैसे शादी के बाद एक जैकपॉट मिल जाएगा। तो किंजल बोलती है कि हाँ जैकपॉट ही तो मिल रहा है, हमारी दी जैसा और हमारी दी जैसी लड़की मिली तो इसके लिए तो जैकपॉट ही हुआ, वरना ये लायक भी नहीं, मैं तो चाहती भी नहीं थी कि इसकी शादी मेरी दी से हो, लेकिन आखिर चाचा जी ने चुना है तो कुछ ना कुछ सोच के चुना होगा। अब वहाँ पर जो पारुल होते हैं वो पंडित जी को देख के बोल रहे होते हैं कि पंडित ना कुछ मतलब जाना पहचाना सा लग रहा है। बोले क्या? ला, ये पंडित ना मुझे जाना पहचाना सा लग रहा है, इसकी तरीके लग रहा है। किसकी तरीके? उसके तरीके। मतलब किसके तरीके? फिर वो तेज हो जाते हैं, रवि सब सुन लेते हैं जितने भी लोग हैं। पंडित जी की हवा टाइट, मतलब रवि की हवा टाइट कि भाई ये क्या हो गया, <laughs> मुझे तो पहचान तो नहीं लिया किसी ने। लेकिन भाई वो वहाँ पे बात कंट्रोल हो जाती है, सब शांत हो जाता है, सब कुछ ठीक हो जाता है। <laughs> और वहाँ पे क्या होता है, वहाँ पर जो हमारे मल्हार साहब बोलते हैं अरे अरे ऐसे इसे मतलब शुभ अवसर पे अशुभ नाम मत लिया करो, ठीक है, नाम लिया तो सिर्फ तुम अपने जीजा जी का लो, मल्हार का नाम लो, सब कुछ शुभ शुभ होगा। यहाँ पे रवि बोल रहा है तेरा शुभ अशुभ तो मैं निकालूंगा, रुक जा, तेरी शादी मैं होने नहीं दूंगा बेटा, तो टेंशन ना ले, तेरी शादी मैं नहीं होने दूंगा, फिर जो तेरे को जल्दी हो रही है ना वो जल्दी भी नहीं होगी, तू रुक बस रुक, यही हो रहा होता है। और यहीं पर ही ये भी एक और ट्विस्ट दे दिया एंड एंड में कि <laughs> pratiksha की चाची को भी उस पंडित पे शक हो चुका है और वो बोल रही चाचा जी से कि ये पंडित ना मुझे ठीक नहीं लग रहा है, कुछ ना कुछ गड़बड़ है, अब मैं ना इसके ऊपर नज़र रखूंगी। पहले मन से बोला, फिर उसके चाचा से बोलते हैं ये पंडित ना मुझे सही नहीं लग रहा। तो उसके चाचा बोलते हैं pratiksha के ये तो अब तो यहाँ पे तो अपनी डिटेक्टिव वाली आंखें बंद कर दे, ठीक है सब कुछ सही हो रहा है, चल अब। वो बोलता है, वो बोलती है कि कहीं ऐसा ना हो कि शादी होने ही ना दे, जल्दबाजी में कुछ ऐसा करे, क्योंकि वो आई है क्या कहते हैं काव्या, तो कुछ ना कुछ हुआ है, कुछ ना कुछ बात होगी तभी वो आई है। तो यहाँ पे pratiksha के चाचा बोलते हैं कि मैं तो खुद भी नहीं चाहता कि शादी हो, लेकिन सोचते क्या क्या क्या, बस यहाँ पे एपिसोड की एंडिंग। अब यहाँ पे बात करते हैं Ravi की साइड की, मतलब Ravi की जो काव्या की शादी हो रही है उस साइड की। तो वहाँ पे क्या होता है, दूल्हे साहिब, अ, दूल्हे साहब आ चुके हैं, वो घोड़ी पे चढ़ते हैं, लेकिन घोड़ी पे चढ़ते टाइम क्या होता है कि भाई डर, कहीं ऐसा होना कि सेहरा हट जाए, उतर जाए, कुछ ऐसा हो जाए कि भाई मेरा फेस रिवील हो जाए। वो भाई साहब डरते डरते चढ़ जाते हैं, ठीक है, सब कुछ सही होता है भाई, डांस वांस कर रहे होते हैं सबके सब। यहाँ पे क्या होता है, वो नकली Ravi जो दूल्हा बना हुआ होता है वो भागते हुए आता है और डांस करने लग जाता है। मैं बेहतरीन डांस, उसको होश ही नहीं लगता कि वो भाई दूल्हा है ना कि बाराती है, वो डांस कर रहा होता है। सब देखते हैं पीछे जो उसके क्या कहते हैं आ, जो पापा मम्मी होते हैं, उसके बाद काव्या के पापा मम्मी जो होते हैं वो, साथ में जो आदि था वो सब के सब शक करती है ऐसे डांस क्यों कर रहा है, समझ में नहीं आ रही है आखिर डांस क्यों कर रहा है ऐसा। और फिर क्या था, आदि बड़ी मुश्किल से मतलब उसको सोचता ही कंट्रोल करूँ कि चुप जा, रुक जा भाई, डांस मत कर, डांस मत कर। लेकिन Ravi की मम्मी आके बोलती है Ravi बस, दो तीन बार बोलते हैं, फिर तीसरी बार में रुकता है, शांत होता है। फिर होता है कि भाई साहब वो डर रहा होता है कि ऐसा ना कि सहरा उठा ले कि भाई कौन है। लेकिन फिर, फिर उस Ravi की मम्मी बोलती है इतना डर क्यों रहा है, मैं कौन सा तेरा वो थप्पड़ मार रहे आई हूँ, शांत हो जा, शांत हो जा, घबरा मत ऐसे। फिर उसके बाद काव्या की मम्मी आती है, वो तिलक की रस्म होती है वो कर रही होती है, तो उसके लिए सहरा उठाना पड़ेगा। सहरा उठा नहीं सकते क्योंकि वो Ravi नहीं है। बहुत देर तक भाई ये चीज़ चलती रही कि भाई सहरा उठाओ, सहरा उठाओ, सहरा उठाओ, वो उठाने नहीं दे रहा, वो कुछ ना कुछ कर रहा था कि तिलक ना लगे। तो वो बोलता है कान में आदि के कि देखो मतलब जब तक मैं काव्या को ना देखूं तब तक मैं अपना सहरा नहीं उठाऊंगा, मैं अपना सहरा सिर्फ और सिर्फ काव्या के सामने ही उठाऊंगा। ये बात वो काव्या की मम्मी को बोलता है कान में। तो कान कान में बात हुई, नकली Ravi ने आदि को बताया, आदि ने काव्या की मम्मी को बताया, तो कान कान में बात हो गई, ठीक है। काव्या की मम्मी मान भी गई, अंदर चले गए बारातियों के साथ। वहां पे Ravi की अम्मी सोची कि कुछ तो गड़बड़ है, जब से आया बड़ा बदला बदला सा लग रहा है Ravi, ना मुझसे बात कर रहा, अभी सहरा भी नहीं उठवाया, और ऐसे डांस कर रहा है, क्या है, कुछ मुझे समझ में नहीं आ रहा। तो यहाँ पे Ravi के पापा बोलते हैं कि देखो जो भी है बात उसको अलग करो, लेकिन जिस तरीके से Ravi खुश है ना, थोड़ा सा अलग हो सकता है उसका बिहेवियर, थोड़ा सा चेंज हो सकता है, लेकिन जिस तरीके से Ravi कर रहा है ना वो करने दो यार उसे, सब कुछ अच्छा चल रहा है, सीधी सी बात, इतनी ज़्यादा टेंशन मत लो। लेकिन फिर वो बोलती है कि आखिर आदि ने ऐसा क्या बोलते हैं, मुझे तो ये नहीं पता कि वो चुपचाप से अंदर चला गए सबके सब, और जो काव्या की अम्मी वो भी मान गई। तो आदि आके बोलता है कि उन्होंने ऐसा बोला था कि भाई मैं अपना जो सहरा मैं काव्या के सामने उठाऊंगा, बस सीधी सी बात, और अब अपनी डिटेक्टिव वाली जो नज़र है उसको बंद करो और चल के आओ, देखते हैं कि भाई शादी में अंदर क्या क्या हो रहा है। ये चीज़ें देखने को मिलती है और बस एपिसोड यहीं पर ही खत्म हो जाता है।
यहाँ पर मुझे दो से तीन चीजें ना कुछ जरा ऑकवर्ड सी लगी। पहली चीज तो भाई Ravi की दाढ़ी साफ साफ क्लियरली दिख रही थी कि भाई वो नकली दाढ़ी है, ठीक है। उसके बाद भी भाई किसी को पता कैसे नहीं चला, दाढ़ी तो कम से कम ऐसी लाते अच्छी कि लगे ना कि वो नकली है, इतनी अच्छी दाढ़ी भी नहीं लगा, इतना कॉस्ट कटिंग इतनी खतरनाक कर दी। काव्या का आज कोई रोल ही नहीं देखने को मिला, ना pratiksha का। दोनों दुल्हन कल दिखाई दी और गायब हो गए, और आज दोनों दूल्हे दिखाई दिए, ठीक है, तीन दूल्हे एक्चुअल में, नकली Ravi को भी इंक्लूड कर लो, ठीक है, और दुल्हनों को गायब कर दिया। प्लस मुझे एक ना बड़ा ऑकवर्ड सा लगा, अब शायद मेरी नजर पड़ गई कि pratiksha की चाची की जो नेल पेंट है वो है ही नहीं, उनकी नेल्स पर नेल पेंट ही नहीं और शादी हो रही है pratiksha की। मतलब इतना ज्यादा ऑकवर्ड कैसे हो सकता है भाई? मेकअप आर्टिस्ट को इतना भी ध्यान नहीं आया कि भाई नेल पेंट भी कर दें अगर कर रहे हैं तो, लेकिन नहीं किया ही नहीं। अब यहाँ पे मैं पॉजिटिव वे में बात बताऊं तो यार आदि की एक्टिंग बहुत ज्यादा खतरनाक, मतलब डांस करते टाइम पे भी आदि के चेहरे पे वो डर था कहीं ऐसा ना कि राज खुल जाए। गदर, बहुत ज्यादा गजब, मजा आ गया आज। मतलब सबसे ज्यादा अच्छी एक्टिंग मुझे आदि की लगी कि भाई क्या एक्टिंग की उस बंदे ने, उसके चेहरे से साफ साफ लग रहा था डांस कर रहा है, लेकिन डर भी साफ साफ दिख रहा था कि भाई डर है अंदर, मजा आ गया। उसके बाद जो Ravi है, किंजल, पारुल, उनकी भी एक्टिंग मस्त लगी, कसम से मस्त लगी। और जिस तरीके से Ravi के एक्सप्रेशंस थे ना, वो तो अलग ही लेवल के हैं कसम से। उसके बाद मुझे जो एक्टिंग अच्छी लगी वो लगी, मैं नाम भूल गया, दिमाग से निकल गया वो नाम, कौन थे वो, आ, नाम भूल गया अब मैं, सॉरी, ठीक है। एक और कैरेक्टर था, उनकी भी एक्टिंग बहुत ज़्यादा मुझे अच्छी लगी कि मतलब जिस तरीके से पूरा का पूरा वो सीन था ना, वो बहुत ज़्यादा मज़ेदार था सीरियसली। और इस तरीके से अगर चलती रही कहानी, आई एम डैम श्योर ये बन, ये जो सीरियल है ना, ये टॉप फाइव में हंसते खेलते आ जाएगा। इस बात से मैं प्योर, प्यू, पूरी तरीके से मैं श्योर हूँ कि भाई आएगा। प्लस एक चीज़ और है, ये छोटी-छोटी चीज़ें हैं ना, ये कुछ ज़्यादा अजीब सी हो रही, क्योंकि देखो कल क्या हुआ, कल भी हमें जो दिखाई गई साइड हमें दिखाई गई थी pratiksha की साइड ज़्यादा दिखाई गई, Ravi की साइड कम दिखाई गई। आज भी क्या हुआ, आज भी pratiksha की साइड ज़्यादा दिखाई गई, Ravi की साइड को थोड़ा सा कम कर दिया गया। प्लस ना आज काव्या का कोई सीन दिखाया गया, ना pratiksha का। pratiksha तो दो तीन दिनों से गायब चल रही है। तो ये सब चीज़ें थोड़ी थोड़ी अगर सही करें, थोड़ी थोड़ी छोटी छोटी बारीक चीज़ें अगर इनको सही करें ना, बहुत ज़्यादा मस्त एपिसोड होगा। और इस पूरे शो को टीआरपी लिस्ट में टॉप टेन के लिस्ट में आने से कोई नहीं रोक पाएगा। बस ये छोटी छोटी चीज़ें इनको थोड़ा इंप्रूव करें तो बहुत मस्त हो जाएगा। बल्कि मैं ये कहूँगा कि अभी एक महीने दो महीने पहले से तो ये शो बहुत ज़्यादा अच्छा जा रहा है। शायद कोई एपिसोड का बंदा है, शायद इस शो से जुड़ा हुआ कोई है जो मेरे रिव्यूज़ देखता होगा, तभी इतनी अच्छी तरीके से इम्प्रूवमेंट हुआ। बाकी आपको आज का एपिसोड कैसा लगा हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं और इसी तरह Dharam Patni के आने वाले एपिसोड्स की कहानीज और रिव्यूज़ जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबा लीजिए ताकि आपसे मिस ना हो हमारा कोई भी लेटेस्ट अपडेट।